आपने किंग खान का नाम तो सुना है लेकिन किंग की कुईन की जिन्दगी के बारे में कुछ जानते हैं क्या जी हाँ ये दास्ता है गौरी चिप्बर की जिनका जन्म हुआ आठ अक्टूबर सन 1970 में वही गौरी चिप्बर जो आगे जाकर बनी गौरी खान गौरी चिप्बर का जन्म दिल्ली शहर में हुआ और ये एक पंजाबी है इनकी मा का नाम सभीता और पिता करनल रमेश चंदर चिप्बर ये दिल्ली के पंचिल पार्क के लाके में पली बढ़ी इनके पढ़ाए लिखाई हुई लडेटो कॉन्वेंट स्कूल में हाला कि इन इनके पता का गार्मेंट बिजनस था इसलिए इन्हों ने टेल रिंग भी सीखी अब सवाल ये कि आखिर गौरी चिप्बर शारुखान से कहां मिली इन दोनों की मुलाकात हुई सन 1984 में शादी हुई 1991 में तारीख 25 अक्टूबर और इस शादी शारुखान के सूपर स्थार में हुआ बेटा आरियन खान सन 2000 में हुई बेटी सुहाना खान और सन 2013 में हुआ बेटा अब राम खान जो कि सरोगेसी से हुआ था गौरिखान ने शारुखान के डिस्रिबूशन कंपनी रेट चिली इंडेटेन्मेंट में जबर्दस भूमिकाने भाई ये एक प्रेड्यूसर बनी और फरा खान की डिरेक्टोरिल डेब्यू फिल्म मैहुना ने कमाल कर दिया इन्होंने ओम शांती ओम भी प्रेड्यूस की और हापी नियू यर भी ये बात कम लोग जानते हैं कि ये MTV इंडिया के एक वीकली हिंदी म्यूजिक काउंडाउन शो की आंकर भी थी जी हां उसका नाम था कोई सन 2010 में ये प्रोफेशनली इंटीर डिजाइनिंग में आ गई और इनके साथ ही बनी रिदिक रोशन की एकस वाइफ सुजैन खान गौरी खान बड़े ही शालीन तरीके से मीडिया के सामने आती हैं और बहुत कम ही इन्हें मीडिया के सामने दरसल देखा गया है यकिनन शारुख खान जाने के बार शाखान की कोई बेगम हो सकती थी तो वो सेर्फ और सेर्फ गौरी छिबर ही हो सकती थी महान प्रतिभाओं की अनोखी दास्ताने जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल एंड हिस्ट्री